Hello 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 everyone, welcome to our channel let's practice together. तो आज जो CSS Battle में हमारा टारगेट इमेज है वो है ऐसा। तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे हम लोग डेली करते हैं, सबसे पहले कमेंट्स को करते हैं डिलीट और हम लोग यहाँ से डिव को भी हटा देंगे। हम लोग लेंगे स्टार और डालेंगे सबसे पहले अपना बैकग्राउंड कलर। तो हम लोग को बैकग्राउंड कलर यहाँ पर दिया हुआ है, जस्ट क्लिक करना है और यहाँ पर डाल देना है। एंड I hope कि आप लोग ये वीडियो देखने से पहले खुद से एक बार जरूर ट्राई करते हैं कि हम लोग इस इमेज को कैसे बनाएं और उसके बाद यहाँ पर आते हैं। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, देखो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, लेफ्ट साइड वाले पे फोकस करते हैं कि हम लोग को ये लेफ्ट साइड वाला जो इमेज है इसको बनाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये कलर हम लोग को पता है, तो चलो सबसे पहले यहाँ पे देते हैं हम लोग बैकग्राउंड कलर जो कि है ये, और उसके बाद क्या करते हैं, इसको मार्जिन डालते हैं। मार्जिन किधर रहेगा, अगर हम लोग लेफ्ट साइड से देखें तो हमारा है ऑलमोस्ट 130 का, टॉप से देखें तो यह है हमारा 60, और राइट से अगर देखें तो ये है मेरा कितना 190, और टोटल होता है मेरा 400 यानी कि 210। तो हम लोग बोल सकते हैं 60 हो गया टॉप से, राइट से हो गया 210, बॉटम से भी हो गया 60, और मेरा लेफ्ट से कितना हो जाएगा 120, करेक्ट 120 ही था ना, देख लेते हैं एक बार, 120 नहीं 130 था, तो हम लोग 130 डाल देते हैं। बढ़िया, तो हम लोग को एक इमेज तो मिल गया। अब बचा क्या, अब बचा कि इसकी जो टॉप में ये वाला लाना है, ठीक है, ये जो सर्कल वाला टाइप का है। तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि हम लोग एक डिव लेकर के उसको बॉर्डर रेडियस से बना देंगे, ऐसा ऐसा कर सकते हैं ना। तो यहाँ डिव को हम लोग क्या करते हैं, पी टैग में कन्वर्ट कर देते हैं, और उसके बाद हम लोग इस पी टैग पे अपना कलर डालेंगे, ठीक है। तो हमारा कलर कौन सा चाहिए, सेम कलर चाहिए ना ये वाला, तो हम लोग वही करते हैं। पहले क्या करता हूं मैं, यहाँ पे आपको सीधा विड्थ और हाइट दे देते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसका एक विड्थ देंगे और एक हाइट देंगे। विड्थ हाइट कितना होगा ये देखो, यहाँ है 130 और यहाँ है 190, यानी कि 60 का हम लोग बोल सकते हैं विड्थ एंड हाइट देंगे। तो हम लोग विड्थ दे देते हैं और हाइट भी दे देते हैं 60। और आपको दिखे अभी देखो, अभी यहाँ पर देख सकते हैं कि हट गया यहाँ पे, क्योंकि कलर जो है ये बैकग्राउंड वाला लिया है जो हम लोग स्टार पे दिए हैं। तो इसको भी हम लोग एक बैकग्राउंड कलर डाल देते हैं और इसका बैकग्राउंड कलर डाल देते हैं व्हाइट। लेकिन अब हमें दिखेगा कैसे, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बॉर्डर डाल देते हैं। बॉर्डर होगा मेरा टू पी एक्स सॉलिड। तो ये ब्लैक बॉर्डर आपको दिख रहा है कि ये जो टॉप है ये मेरा क्या है, कुछ नहीं बल्कि ये पी है। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ऐसा सर्कल वाला बॉर्डर। तो हम लोग क्या करते हैं, बॉर्डर रेडियस डिफाइन करेंगे। बॉर्डर रेडियस, बॉर्डर रेडियस कितना पिक्सल देना है और किधर देना है। अगर मैं बॉर्डर रेडियस सीधा मैं लिख दूं यहाँ पे 50 पिक्सल तो ये सर्कल बना देगा, लेकिन मुझे सर्कल तो नहीं चाहिए ना, मुझे क्या चाहिए, टॉप सीधा चाहिए, राइट सीधा चाहिए, ये जो बॉटम वाला है, लाइक बॉटम का जो राइट कॉर्नर है वो चाहिए मुझे सर्कुलेशन में। तो वो कैसे देंगे, तो टॉप के लिए हम लोग देंगे 0, लेफ्ट के लिए भी 0। अब देखो ये हमारा देख सकते हैं कि 50 पिक्सल का ये ले चुका है कर्व, ठीक है। अगर मैं डिफरेंस दिखाऊं तो डिफरेंस अभी भी थोड़ा ज्यादा है, तो इसको हम लोग डिफरेंस थोड़ा कम करते हैं, 60 डालते हैं, 70 डालते हैं, 80 डालते हैं और परफेक्टली हो गया है। थोड़ा सा बस बचा हुआ है, लाइक 81, 82, इतना हम लोग कर सकते हैं, ठीक है।
बढ़िया। अब हम लोग को चाहिए border, right. Border two P x में मेरा काम नहीं बनेगा क्योंकि देखो नीचे कितना सारा है, यहाँ तक हम लोग को लेके जाना है, तो यानी कि हम लोग 20 पिक्सल लेके चलते हैं। और अगर मैं 20 पिक्सल लेके चलूं तो ये पोजीशन गड़बड़ हो चुका है। देखो ये 20 पिक्सल आ चुका है, लेकिन मेरा पोजीशन अब हम लोगों को ऊपर करना है। ये जो ब्लैक है, ब्लैक के बदले अगर मैं ये कलर डाल दूं ना two P X twenty pixel solid के बाद में, तो आप देखोगे कि हमें पहला इमेज के जैसा मिल गया है, ठीक है। तो ब्लैक कलर करके आपको क्या दिखा है कि इसके जो चारों तरफ है, ये चारों तरफ बॉर्डर आया हुआ है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, ये दे देते हैं। तो अब हमें क्या करना है, हमें बस इसको अलाइनमेंट देना है, यानी कि टॉप से कितना जाएगा और लेफ्ट से कितना जाएगा, यही मेरा नेक्स्ट टारगेट है। तो टॉप से कितना जाएगा और लेफ्ट से कितना जाएगा ये हम लोग सोचते हैं। टॉप से हम लोग करते हैं कितना, टॉप से हम लोग को बस थोड़ा सा उसको उठाना है ना, तो 20 पिक्सल हम लोग 20 यूनिट उठाते हैं। अगर मैं डिफरेंस दिखाऊं, और यहाँ पे बॉटम को भी 20 कर देते हैं लेफ्ट को, ठीक है। अब अगर मैं डिफरेंस दिखाऊं तो क्या होगा, टॉप लेफ्ट कभी काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि मेरा पोजीशन फिक्स्ड नहीं है, तो मुझे पोजीशन फिक्स्ड करना पड़ेगा। सबसे पहले पोजीशन फिक्स करते ही मेरा जो ये है ये इस साइड पर आ चुका है। बढ़िया, मुझे थोड़े इसको बगल में खींचना है, यानी कि लेफ्ट जो है उसको बढ़ाना है। 120 करके देखते हैं, थोड़ा सा कम लगेगा, राइट, 110, परफेक्ट। तो अगर मैं डिफरेंस दिखाऊं आपको तो परफेक्टली आ चुका है, बस थोड़ा सा टॉप को और हम लोग करते हैं कवर लाइक 25 करके देखते हैं, यस। तो हम लोग देखते हैं कि ये जो पी है ये हमारा परफेक्टली पहला वाला डिजाइन बन चुका है। अब हम लोगों ने एक और प्रॉपर्टी पढ़ा था जिसके कहते थे बॉक्स रिफ्लेक्ट, है ना। बॉक्स रिफ्लेक्ट क्या करता था, जो भी हम लोग का इमेज है उसी का रिफ्लेक्शन यहाँ पर दे देगा, और यही तो है। अगर मैं बीच में यहाँ पर मिरर रख दूं तो ये देखो सेम रिफ्लेक्शन है। तो मैं क्या करता हूँ, बॉडी में डाल देता हूँ webkit box reflect, box reflect ये वाला, ठीक है। और मुझे रिफ्लेक्शन कहाँ चाहिए, मुझे चाहिए राइट पोजीशन पे। अब अगर यहाँ पे काम क्यों नहीं करा है, क्योंकि वेबकिट के आगे भी मुझे डैश लगाना पड़ेगा। अब देखो ये परफेक्टली उसका रिफ्लेक्शन आ गया, लेकिन थोड़े से दूर में चाहिए, तो गैप कितना का चाहिए, चलो 20 पिक्सल देते हैं। और अब अगर मैं डिफरेंस दिखाऊं तो हमारा परफेक्टली मैच हो गया। कितना आसान था ना ये। तो अगर मैं इसे सबमिट करूं तो आपको दिखाता हूं कितना परसेंट हम लोगों ने मैच करवा दिया इमेज को। तो यहां पर देखेंगे हम लोग कि हमारा 99.9% मैच कर चुका है, ठीक है। यानी कि बस एक पिक्सल ऊपर नीचे थोड़ा सा है, वो आप कर लेना। अगर चाहते हो तो यहाँ पर क्या करते हैं, 20 पिक्सल के बदले इसको 19 पिक्सल करके देखते हैं तो और थोड़ा सा बढ़िया हुआ है, ठीक है। तो इस चीज को और हम लोग कैसे बना सकते हैं, फॉर now मैं 20 पिक्सल ही रखता हूँ। इस चीज को हम लोग विदाउट पी भी बना सकते हैं। यहाँ पर हम लोग को यूज करना पड़ेगा। हम लोगों ने क्या बैकग्राउंड में लीनियर ग्रेडियंट पढ़ा था, रिपीटिंग लीनियर ग्रेडियंट पढ़ा था, लेकिन रेडियल ग्रेडियंट क्या होता है आज मैं आपको रेडियल ग्रेडियंट सिखाता हूँ। देखो यहाँ पर हम लोग इस पी को हटा देते हैं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, और इस पी टैग की भी कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। एक तो तरीका आपने बता दिया, देख लिया, जो कि था बिगिनर मेथड। अब दूसरा तरीका देखते हैं जहां पर हम लोग ये बैकग्राउंड जो है इसको नहीं यूज करके क्या करेंगे, यहां पर यूज करेंगे हम लोग लीनियर ग्रेडियंट। तो मैं क्या करता हूं, radial gradient, sorry radial gradient क्या होता है मैं आपको पहले वो दिखाता हूं। अगर मैं आपको किस किस कलर में दिखाना है रेडियल ग्रेडियंट वो डिसाइड करते हैं। तो पहले चाहिए मुझे व्हाइट, और उसके बाद चाहिए मुझे ये ग्रीन वाला, ठीक है। तो अगर मैं ये दोनों यहाँ पर डाल दूं, आप देखोगे कि देखो यहाँ बीच से शुरुआत हो रहा है और चारों तरफ सर्कल के थ्रू ये जा रहा है। लेकिन मुझे ये सर्कल कहाँ चाहिए, मुझे ये सर्कल चाहिए टॉप पे। तो मैं क्या बोलूंगा कि मुझे एक सर्कल बना के दो, ना कि इलिप्सेस ऑन ऑल। और ये कहाँ, देखो ये सर्कल आ गया, लेकिन कहाँ से चाहिए, ये जीरो जीरो से चाहिए, मतलब कहाँ पे, एट जीरो जीरो। तो देखो ये जो टॉप पे चला गया यहाँ पर, और यहाँ से इसको मैं स्लाइड एंड कंपेयर हटा देता हूँ। यहाँ टॉप से स्टार्ट हुआ है सर्कल बनाना और वो अब इस तरह सर्कल बनते बनते नीचे आ रहा है, करेक्ट है। लेकिन मुझे क्या है, सॉलिड में चाहिए, और आपको पता ही है अगर सॉलिड में चाहिए रहता था तो मैं क्या करता था, ये कलर को डिफाइन करता था तो कितने पिक्सल से कितने पिक्सल तक मुझे चाहिए। तो मुझे जो स्टार्टिंग कलर चाहिए वो चाहिए कहाँ पे, वो चाहिए स्टार्टिंग से 60 पिक्सल तक। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ 60 पिक्सल, क्योंकि हमने देखा था ना जब हमने स्क्वायर बनाया था तो कि वो 60 पिक्सल का रहता है। लेकिन ये नीचे वाला क्या होगा, इसको भी तो कुछ देना है। तो मैं क्या बोलता हूँ, इसको कर देते हैं 60 से 20 पिक्सल की दूर में, 60 से 20 पिक्सल। तो देखो ये जो 20 पिक्सल है ये नीचे में ये आ गया है पिंक कलर और ऊपर आ गया व्हाइट कलर। लेकिन उसके बाद भी तो व्हाइट चाहिए, यानी कि मुझे यहाँ पे थर्ड ग्रेडियंट भी चाहिए। थर्ड ग्रेडियंट क्या होगा, ये व्हाइट कलर होगा। और ये व्हाइट कलर कहाँ से आएगा, ये नीचे तक आएगा, ये भी तो मुझे सॉलिड में चाहिए। तो मैं बोलूंगा कि जहां से ये खत्म हुआ, मतलब ये बाकी जो भी है ना उसको जीरो कर दो, कि मुझे कुछ भी नहीं चाहिए लास्ट वाला, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, अभी आपका स्टार्टिंग हुआ कहां से, जीरो जीरो से, मेरा हुआ ये 60 पिक्सल, ठीक है। उसके बाद मैंने कलर चूज किया सेकंड वाला, जिसे मैंने कहा 60 से लेकर के 80 तक चलना, ठीक है। नेक्स्ट 80 तक 20 पिक्सल का मुझे गैप चाहिए, और उसके बाद व्हाइट कलर चाहिए रेस्ट ऑफ इट के लिए। देखो आपका काम होकर के तैयार है, ठीक है। अभी अगर मैं सबमिट करूं तो आप देखोगे कि स्कोर हमारा कितना बढ़ गया, क्योंकि हमने विदाउट पी टैग इसे बनाया है, और यहाँ पर मैच भी आपको कर जाएगा 100%। समझ गए? तो ये दो तरीका आपको मैंने सिखा दिया। आज आपने सीखा रेडियल ग्रेडियंट कैसे बनाते हैं। चलिए कल फिर मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye, stay blessed, stay safe and keep coding.